गुद मर्देंग इस्टूडेंट्स आही टीटोरियल में आपका स्वागत है तो मैं आज पूल टेक्निक के लिए अथा डिकलमा के लिए मैथ का चोब विश्वा कलास लेने जा रहा हूं और यह जमेट्री का तीसरा कलास है तो परतेक बेंदुओं को परतेक पॉइंट्स को आप रियान से समझें और वीडियो में से उसे अंद्र टक बना रहे हैं लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें तो देखिए आज जो है इससे मैं बताने जा रहा हूं देखिए यह आप जानते हूं भी यह उंतह केंद्र यानी इन सेंटर यह गोता है परी केंद्र लंब केंद्र गुरूतु केंद्र तो देखिए इस आपके बारे में जो है से हम बताने जा रहे हैं इसको आप दिहान देखिए तो देखिए सबसे पाले जो है से हमकार है क्या केंद्रा केंद्र या इसी को कहा जाता है गुरूतु केंद्र गुरूतु केंद्र केंद्र कई या गुरूत्य केंद्र क हिए इसको अग्रेजी में क्या बोलेंगे सेंट वाय एड़ या क्या बोलेंगे सेंटर आफगैटऑ एसेंडर ओफ ग्रैबयाएटी तो देखिए यह जो है से किसको कहते हैं ध्यान रखिए कोई तिर्भुज है ति किसी तिर्भुज की माधिकाओं का कटान बिंदू या छेदन बिंदू या परतिछेद बिंदू जो है तिर्भुज का क्या कर लाता है या मध्य के अंदर भुता सकते हैं यानि कहने का मतलब है कि माध्य काओं माधी काओ का ज्याच भेदन बिर्दु माधी काओ का ज्याच भेदन बिर्दु या परतिषिवत बिर्दु यानि पॉइंट ओफ इंटर्सेक्शन को क्या कहा जाता है तो देखिए यह एक तिल्भूज है तो देखिए माधिका किसको कहा जाता है तो यह बीसी एक तिल्भूज है देखिए तो इस भूजा का बीसी भूजा का मध बिन्दु मालिया यहां है मध बिन्दु मने अधाद बिन्दु मने यह दुनों सेम है तो यहां से इसको मिला दिजिए यह तो यह है आपका माधिका हो गया अब आईए इसका मध्य बिन्दू क्या होगा इसका मध्य बिन्दू मन लिया मन लिया आई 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 आपका स्यम है तो इसको मिला दी जिया तो यह हो गया आपका क्या मेडियन्स हो गया माधिका हो गया भी इ फिर इसके बाद मन लिया एक बिन्दू पर मिलता है देखे इस बिन्दू पर मिल गया तैसी को कहा जाता है क्या इसी को कहा जाता है सेंटर ओफ ग्रेविटी बड़ा जी ससुचित किया जाता है यानि केंद्र क्या गुरू तो केंद्र आपको अगर कोई कहेगा कि किसको कहते हैं तो आपको यही कहना है या किसी तिर्भुज की माधिकाओं का पर्थिछेद बिन्दू है या छेदन बिन्दू है या कटान बिन्दू है या किसी तिर्भुज में जो है से माधिकाओं का छेदन बिन्दू यानि कटान बिन्दू यानि पर्थिछेद बिन्दू है तो यह जो है से इतना तो समझ गए इसके बाद जो है से और कुछ समझाते हैं जिसको ध्यान रखिए जैसे देखिए यह जो है यही आपका AD है मालिया IG है तो देखिए यह दू अनुपात एक होता है यानि किसी तिर्भुज का गुरुत्य के अंदर जो है अब ध्यान रखना है कि किसी तिर्भुज का गुरुत्य के अंदर माधिका को दो अनुपात एक के अनुपात में विभाजित करता है गुरूत्व केंडर ता एक पॉइंट तही हो गया इसमें दूसरा जो है से गुरूत्व केंडर या केंडरक कहिए केंडरक माधिका को केंडरक माधिका को दू अनुपाति एक कि अनुपात में विभाजिद करता है, ना Player को सब्सक्राइए विभाजिद करता है जो हैं तर्ट चाले के आनुपाटि कि अनुपात में करता है यानि करने का मतलब है कि A G A G by G D या ये भी आप कह सकते हैं B G by G E B G by G E या ये भी आप कह सकते हैं C G by G F C G by क्या G F बराबर क्या होता है दू अनुपात तो यह भी आपको जो है सिध्यान रखना है कि माधिका जो है सिख्या करता है कि तिर्भुज को काधिका को जो है से गुरुत उठेंदर जो अनुपात एक की अनुपात में जो है सब उसको विभाजित करता है उसको डिवाईडी करता है अब जो है से इस एक चीज़ और याद करने के लिए आपको बता रहा है जहां रखिए मन लिया कि ये बिंदु का नियामक जो है से X1, Y1 है और यह भी बिंदु था न तब भी बिंदु का नियामक आपको जो कैसे X2, Y2 है और इसी बिन्दु थात है इसका नियामक मन लिया कि आपको X3Y3 तो अगर गुरूत खेंद्र या जीप या थात जी बिन्दु का नियामक जो है यानि गुरूत खेंद्र का नियामक अगर निकालने के लिए कोई कहेगा आतिर्भुज के तीनों सिर्ष यानि तीनों भर्टेक्स का आपको जो है से कोडिनेट दिये हुए है आई इसके बाद सेंट वाड और सेंटर अप गरेविटी का कोडिनेट आपको अगर जानना है तो देखिए आपके पास एक जो हैसे फर्मुला रख रहे हैं जिसे आप जो हैसे हमेशा याल रख रहे हैं सो देखिए जीद जिफिसम ग्लेंट मने नियामक दे रहा तो उसका एक्स नियामक देखिए क्या होगा एकस जोड़ेश टू जोड़ेश थीरिट आप बटे तीन इसका वाई नियामक आपको क्या होगा वाई वन जोड़ वाई टू जोड़ वाई इसमें बटे क्या आती कि तेनों शीर्ष का अगर नियामक दे देगा तो उसके गुरुत खेंदर यानि सेंडर अपगरेविटी का नियामक जो है से दिखिए दूसरा प्वैंट पर आते हैं हम आपको क्या अंताह के अंदर रोत के अंदर की ओंताह के अंदर को कह जाता है कि और इन सेंटर तो इसको कहते हैं अंताह के अंदर किसको कहते हैं तो इसको आपको समझना पड़ेगा तो देखिए अंताह के अंदर के बारे में जो हम बता रहे हैं इसको आप द्यान से समझिए देखिए ये भी सी एक तिर्भुज है ये भी सी एक तिर्भुज है आपका तो देखिए एक कोन क्या है ये है आ एक कोन बी है आ एक कोन क्या है सी है तो कोन एक को जो है से क्या की दिये कि समधि भाज की दिये मने बाइसेक्ट की दिये इसको तो मान लिया कि इसको ऐसे बाइसेक्ट कर रहा तो ये आई दुनों कोन से बीकोन को भी बाइसेक्ट की जिये तो इसको मान लिया बाइसेक्ट की जिये बाइसेक्ट की जिये मने आधा दी की जिये तो इसे की जिये तो इकोन आईकोन मान लिया सेम है तो यहाँ पर जो हैसे पड़ गया दुमा आई इसको भी बाइसेक्ट की जिये तहीं भी जो है से इसी बिंदू से जाएगा तो देखिए क्या है इस बिंदू पर अगर आपका कौट गया तो यही आपका जो है से क्या है इन सेंटर है इसको आई से सब लिए लिख रहा है चुकि देखिए की इन सेंटर है आई इन सनसर वराए तपहले क्या इन सेंटर ओब शिख्याद कीजिए कि यहां से प्रूज पर इस भूजा पर बी-सी पर जो है इस लंब डाल दी यहां यहां से इस पर डाली है तो मन लिया कि यहां से जो हैसे इस पर हम लंब डाल दिया देखिए, लंब डाल डिया तो यहां इतना थीजी है लेकर के बृत खीचिए तो यहाँ बृत जो हैसे ऐसे खीच आएगा ऐसे आपका उज़े बृत जाएगा यह度 यार थीजी हाँ कर आपका इसी को क्या कहते हैं इसी को आपको इन पर का हजाता है आनतह के अंधर कोनों की कि यह परतिशेद बिंदू किसका किसका है कि किसे तिर्भूज के तीनों कोनों के समझे कहा जब किसे तिर्भूज के तीनों कोनों के आर्धकों का कटान जितुदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदू तिर्भूज के कोनों के लिए और्धपों का कटान बिंदू और्धपों का कटान बिंदू क्या कहलाता है तो यह जो है से इंसेंटर कहलाता है तो आप आप समझ गया कि किसी तिर्भूज की माधिकाओं का कटान बिंदू अगर रहेगा तो वह केंद्रक रहेगा या गुरूत केंद्र रहेगा लेकिन किसी तिर्भुज के तीनों कोनों के अर्धकों का जो कटान बिंदु रहेगा या परतिछेद बिंदु रहेगा या मिलन बिंदु जो रहेगा वह है आपका अंता केंद्र का लाएगा तो यह अंता केंद्र आईस बिंदू का नियामक मालिया कि अगर X3 Y3 है तो उंतर केंद्र का नियामक हम निकाल सकते हैं इसके लिए भी जो सुत्र दे रहा है उसको ध्यान रखिएगा तो देखे एपी सी एक तिर्भूज है तो यह है बढ़ाए तो इसके सामने के भूजा को कहा जाता है छोटा है इसका सापने का भूजा एसी है छोटा भी C कोन के सामने के भूजा है तो इसको छोड़ा C से लिखते 23 बिन्दु का अगर नियामक हमको निकालना है 24 बिन्दु का नियामक अगर निकालना है तो देखिए हम ऐसे निकालते A X 1 प्लस B X 2 प्लस C X 3 बटा A जोड़ B जोड़ C अगर देखिए इस बिन्दु का यानि अंतर के अंदर का जो है से वाई नियामक देखे निकाल रहे है A Y 1 प्लस B Y 2 प्लस C Y 3 बटा A जोड़ B जोड़ C तया हो गया आपका अंतर के अंदर का नियामक A B C क्या है आप समय लेजिए यहां साइड में A B या C आपका क्या है तो यह का मतलब क्या है यह का मतलब आपका B C हुआ न तो इसको तो आप कैसे निकालिएगा यह डिस्टन्स फर्मूला से निकालिएगा X 2 माइनस X 3 कि दि होल स्क्वेर अपलस बताईए Y 2 माइनस Y 3 Y 2 माइनस Y 3 का दि होल स्क्वेर आप इसका क्या कर दिजेगा अंडर रूप तो यह निकल जाएगा आपका यह चोटा B अगर आपको निकालना है तो X 1 माइनस बताईए X 1 माइनस X 3 का दि होल स्क्वेर अप पलस बाई 1 माइनस बाई 3 का क्या दि होल स्क्वेर इसका क्या होजाएगा तो इसका होजाएगा आपका अंडर रूप प्जाएगा तो इस तरह से APC जो हैसे हम लोग निकाल लेंगे सी इसी तरह से निकाल दीएगा और इसके बाद जो है सही से फर्मुला पर अगर एड़ चस्ट कर दीएगा तो बिल्कूल जो है से आपका सटिक बेंड जाएगा और यह जो है से इन सेंटर का कोडनिक आपको देदेगा तो इस तरह से जो है से आपको कोड़ी कोड़ी के बार कि और में जानते हैं और इसके बाद जहाँ सब्ताते हैं विंद्धु को देखिएगा ध्यान कि कैसे हम निकाल रहे हैं, इसको आपको भूलना नहीं है, तो देखिए अब हम लंब केंदर बता रहे हैं, फिर प्वरी केंदर बता रहे हैं, तो इसको जो है से ध्यान रखिए, तो देखिए तीसरा पॉइंट जो हम दे रहे हैं, वह है आपका तीसरा पॉइंट है प्वरी के बारे में दे रहा है जिसको ज्यान रखें देखें पौरी के अंद्र को ग्या कहा जाता है पौरी के अंद्र को कहा जाता है आपका शारकम सेंटर कहा जाता है इसको जरसमयने का प्रयास के दिया देखें यह एक दिल्भूज है तो यहां से इस पर लंब डाली है कर दे हां से इस पर जुह है शलंब नहीं डालिया इसे लंब केंदर हो जाएगा देखिए ऐसे का रहा है या एक फिर इसके बाद जो है से इसका जो है से आधा अधिमालिया की यह point है मद्य बिंदुया है यानि यह इसम है तो एक यहाँ पर जो है से लम डाली है तो देखिए यहाँ पर जो है से हम लम डाले है देखिए यहाँ पर जो है से हम लम डाल रहे है देखिए इस बुजा दोनों जो है सिस्यम है त्यान रखिए गई कि बुजा जो है सियाव क्या है गुराज सियम है कि किसी तिल्भुज का जो तीनों भुजा था तो तीनों भुजा का लम सम्दी भादक यानि परपेंडिकुलर बाज सेक्टर कीचे तो परपेंडिकुलर बाज सेक्टर अगर खी दिया तीनों भुजा का जो है मत बिन दुगा तो यही आपका जो है से सरकम सेंटर है यही आपका क्या है सरकम सेंटर है यादि कोश्क्त है कि इड़ प्वांट ऑफ इंटर्स इंटर्सेक्षन ऑफ परपेंडिकलार बाइसेक्टर इसकि फिल्भूज की तिनो भुजाओं के लंब्सम्द भाजक का गटान बिन्दू या छेदन बिन्दू या परति शेद बिन्दू तीनो भुजाओं का तीनो भुजाओं की लम सम्दिभाजपूं की लम सम्दिभाजपूं का तीनो भुजाओं के लम सम्दिभाजपूं यानि कटान बिन्दू लंब समदी भाजिकों या रिपर्पेंटिकलर बा सेक्टर का कटान बिंदू या छेदर बिंदू या प्वारी का मितलब होता है बाहर तब पौरी के अंदर में तेया है कि तिर्भूज एक तिर्भूज खीच जाएगा एक जो हैसे सरकिल खीचा जाएगा और वह सरकिल जो हैसे तीनों सिर्ष से होकर जाएगा तो देखें इसमें क्या देखा जाएगा कि यहां से मान लिया कि इसको मिला दीजिए आ यहां से इसको मिला दीजिए इसको मिला दीजिए तो यह जो है से सब सेम आएगा यहां से भी सेम आएगा आ इसको मान करके इतना क्रीजिया मान करके एक सरकिल अगर खीच दिया जाए तो एक सरकिल ऐसे खीच जाएगा आईसे जो हैसे सरकी लाघप को फिचा जाएगा ते यही आपका जो हैसे पड़ी केंद्र है ता पड़ी केंद्र के बारे में आप क्या समझें या किसी क्रिभूज की तीनों भूजाओं के लम सम्दिभाजकों का पर्तिछेद बिंदू होता है या कटान मिंदो होता अब आई ये चोथा आपको क्या बताने जा रहा है परी के अंदर के बाद जो है से अब आपको लंब के अंदर बता रहा है लंब के अंदर देखिए लंब के अंदर को कहा जाता है और्थो सेंटर और्थो सेंटर और्थो सेंटर के बारे में समझे तो मान लिया कि यहां जो हैसे कोई तिर्भूज है तो एकी सिर्ष है यह है एकी बी है एकी क्या है सी है तो यहां से जो हैसे इस पर आप लामब डाल दीजिए यहां तो दूसर बात था ना यहां क्या था यहां आपका एक ऐसा लब खिचा गया था जो इस भूजा को भी यह कर रहा था सम्दिभाज कर रहा था यानि दो भाग में बांट रहा था और फिर जो हैसे इस पर यहां से एक लंब डाल दीजिए यह भी लंब है आप फिर जो हैसे एक यहां से सी से लंब डाले यह भी लंब है तो यहां आपका आर्थो सेंटर है यानि कोह सकते हैं कि सीर सलंब है सीर सलंबों का अच्छेदन बिंदू सीर सलंबों का क्या अच्छेदन बिंदू क्या कहलाता है तो यह जो हैसे आपका परी केंडर कहलाता है तो इस तरह से केंद्र के बारे में जो हैसे आप समझे गए कि केंद्र के बारे में जो हैसे चाट को हमने बताया आपको गुरूत्य केंद्र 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 फिर इसके बाद अंत्र केंद्र के बारे में बताया फिर इसके बाद परी केंद्र यानी सरकम सेंटर के ब पारिन बताया प्लम्ब केंद्रि शोषार के बारे में बताया है कि तैना समझे के बाद से समझ दिए कि आश्की इसके बाद जो है जो हम समझ आ रहे हैं उसको नजर कर रहे हुए रहेलें है नाकि की आप से खीबी पोईंट जो है नहीं हुए करında करत है आप हैं दिखिए अब हम बतआने जा रहे हैं तो कुछ पॉयंट्स जो है उसे पॉयंट को जो है से आप दो कं नोट करिए का देखिए। पॉयंट्स है घ्यव司रम है है आईउस्थ रहं के पॉयंट्स को आप दिहां रखिए गा यह एक आंतार आउधा कौन बराबर होते हैं, देखिए, एक आंतार आउधा कौन, देखिए, मालिया कि यह एक सरकिल है, आउधा पार आउधा किली के इस पॉइन पर जो है, एक आस पर्स रेखा किच दिये हैं, यह आस पर्स रेखा, फिर Humus सरकिल है, यह जो है यह आप ट्सक्रहा, एक जीवा गतार आउधा का मालिया कि यह जिवा, है यह आवक का एक जीवा खिच दी तो देखिए यहां एक कोन बनाई तो यह अगर कोन मालिया ठीटा है यह कोन अगर ठीटा है तो इसका एक आंतरा उधा कोन देखिए क्या होगा तो क्या कीजिए कि सरकिल जो है तो इस सरकील के इतना साइड को छोड़ दिदिए आई इसके बाद इधर जो इवाचा चाप दिर्ग चाप तो इस पर कोहीं भी एक कोन बना लिदिए मालिया यहाँ पर एक हम कोन ऐसे बना लिए इस जीवा के द्वारा तो यह भी आपका ठीटा हो कोई कहे का कि न हम यहाँ न बनाएंगे इस पर बनाएंगे इस पर बनाएंगे तो इस पर इस जीवा द्वारा जो आ है शिट कोन बनाई है ऐसे बनाई तो यह हभी कोन जो इक कोन जो चापस ठीटा होगा अगरी Запopes कि ईक आंतर रऊधा कुन क्या होते हैं येक आंतर रऊधा पूहून पराबर होता है यह यहां पर पॉयंट ऑफ इंडरसेक्शन है यानि यहां स्पर्स रिखाए जेवा खिचे नहीं है और इस तरह से ही जीवा किते है तो मानलिया कि इसका एक आंतर अधा कोन जानना है अगर अलभा है तो इस चाप को जो हैसे छोड़ दीजिए इधर वाला इधर कोन आप बनाए है न तो इस दिर्ग चाप को छोड़ करेका इलभू चाप में इस जीवा द्वारा एक कोन बनाए है कि अगर यह आपका अलभा है तो इसी को कहा जाता है एक आंतर अधा कोने के बारे में आप समझें चलिए इसके बाद जो हैसे और आईए दूसरा जो हैसे बहुत प्रकार का फियूरम जो दे रहें उसको दोहर से द्यान समझें किसी ब्रीट किसी ब्रीट के के केंदर से किसी ब्रीट के के केंदर से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समझें भाजित करता है जीवा को क्या करता है शमद्री भाजित शमद्री भाजित करता है चले इसको समझी है मालिया कि यह एक जो हैसे ब्रीट है आया जो हैसे ब्रीट की एक जीवा है आया ब्रीट का केंदर है तो इस ब्रीट केंदर से जीवा पर हमने जो है से लंब डाल दिया तो जीवा पर अगर लंब डाल दिया यह मालिया ओ है आई ये भी है आया जो है से आपका सी है इस पर लंब डाल दिया तो यह जो है से जीवा को सम्दिभाजित करता हमारे दुनों बराबर होगा A C और B C जो है से दोनों बराबर आएगा यानि कहने का मतलब है या इस पॉइंट को ऐसे कह सकते हैं कि यदि यदि O C लंब A B यानि O C अगर A B पर लंब है तो A C बराबर B C यानि A C और B C क्या आएगा दोनों बराबर आएगा या उल्टा कह सकते हैं इसको उल्टा क्या कह सकते हैं कि किसी जीवा प्रित की किसी जीवा के मध बिंदू से अगर केंद्र को मिला दिया जाए तो वह रेखा जो है केंदर से जो जीवा के मध्य बिंदू को जो रेखा मिलाया वह जीवा पर लंब होती है तरीस थीरम को आप समझ गए कि किसी प्रित केंदर से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समझिभाजित करता है या कहिए कि किसी ब्रित के केंद्रे और जीवा के मथ बिंदू से खीची गई रेखा जीवा पर लंब होती है या इसी चीजी को जो है से बिलोमे में क्या कह सकते हैं बिलोमे में अगर कहिएगा बिलोम का मतलब अगर उल्टा में इसी बात को कहिएगा तो ऐसे कहना पड़ेगा कि यदि यदि एसी बराबर बी सी यानि एसी अगर बी सी के बराबर है तो ओसी लंब क्या ओसी लंब एबी यानि ओसी जो है सी एबी पर क्या होगा लंब होगा आई से कह सकते हैं तो इस तरह से जो है से इसके बार में समझ गए और इसके बात जो है से अगला पॉइंट हम दे रहा है जिसको सब परतिक पॉइंट को आप दिहां रखिएगा परत्विक आपको जो थिर्म को जो सीधे करते थे प्रवे को साथी को यहां पर हम जो पता रहे हैं यहां पर जो है से डारेक दूसरी को याद रखना तो देखिए अब तीसरा पॉइंट हम क्या दे रहे हैं द्या लखिए तीसरा क्वेंट हम आपको दने जा रहे हैं बृत के बारे में ही देगे बृत की समान जीवाएं बृत की समान जीवाएं बृत की समान जीवाएं केंदर से समदुरास्थ होती है केंदर से केंदर से समदुरास्थ होती है देखिए अगर बृत की जीवा तो जीवा अगर बृत की समान है तो वह ही अंदर से समान दूरी परकती है, देखें इसको समझिए, मालिया की यह बृत है, आएक बृत की यह जीवा है ये भी, आएक बृत की जीवा आपको जो है से यह है, वी जीवा है, वी जीवा है, मालिया की यह बृत की यह लिवा है, यह बृत ही, आएक बृत है अएक बृत है, इसकी दूष जीवा है, और दोनों जीवा की लंबाई आपका समान वे, वी जीवा है, तो के अंदर से दोनों बराबर दूरी पर होती है तो मानलिया यह के अंदर है तही से के अंदर से जीवा पर लंब डालिये आई से के अंदर से यह जीवा पर जो है से लंब डालिये दोनों जीवा पर तो मानलिया कि यह दूरी जो है यह ओ है आया है आपका क्या है P Q है P या Q बिंदू जो है से इस बल्लाम डाले है तो O P बराबर क्या O Q माने O P O Q के क्या आएगा बराबर आएगा ऐसा होता है तो फिर इसका उल्टा भी कह सेखते हैं इसका बिलोम अगर कहिएगा तर बिलोम में आप क्या कहिएगा बताईए यादि ओ पी बराबर ओ क्यूँ यानि प्रित की दो जिवाएं के अंदर से बराबर दूरी पर है तो दोनों समान लंबाई की होती है यानि ये भी बराबर सीडी ऐसा का सकते हैं इसका बिलोग में चलिए चौधा पॉएंट पर आईए चौधा पॉएंट जो हैसे जो बता रहे हैं उसको जो हैसे द्यान रखिया एक ही ब्रित खांड के कौन समान होते हैं एक ही ब्रित खांड एक ही ब्रित खांड के कौन समान होते हैं देखिया ऐसा है अहुः कि ए इसको हमने जो हैसे दो खांड में थोड़ दिया इसको यह ब्रा से होटी है इसको दो कार्थ और कोई कहा कि नहीं खांड में हम कौन बनाएंगे तो चले इसी जीवा द्वारा इस खांड में कौन बनेगे तो मालिया यह कौन आपका अलफा है यह कौन इसी खांड में कोई और कौन बना दिया इसी जीवा द्वारा ऐसे बना दिया तो हमने क्या कहा कि ये कही प्रित्खंड के पून समान होते हैं तो देखिए कि प्रित्खंड के पून समान होते हैं इसके बाद जो है से पांच नंबर पॉइंट पर आई है तो देखिए पांच पॉइंट पर आ रहे हैं कि एक ही चाप द्वारा एक ही चाप द्वारा केंद्र पर बना कोन केंद्र पर बना कोन एक ही चाप द्वारा केंद्र पर पना कोन उसी चाप द्वारा उसी चाप द्वारा परीद ही पर बनाए गए कोन पनाए गए कोन का दूना होता है का दूना होता है दूना यानि दूदना होता है तक यह ध्यान लखना मालिया की यह जो है ऐसे एक बृत है आइस बृत के इस चाप द्वारा जो है से हमने इस चाप द्वारा जो है इस चोटा चाप द्वारा जो है से हमने बड़े चाप पर कोन बनाया तो मालिया की यह ऐसे बना तो यह कोन ठीटा है आइसी चाप द्वारा यह जो चाप है इसी चाप द्वारा जो है समालिया की बृत का के अंदर है तो हमने इस कोन को बना दिया तो यह है आपका तूठीटा है तो देखे क्या हो गया यह कही चाप द्वारा के अंदर पर बना कोन उसी चाप द्वारा उसी चाप द्वारा परीधी पर बनाये गए कोन का दुग न हो देखी यह एक चाप है दिर्ग चाप की लगु चाप है छोड़ा चाप आईसी चाप द्वारा हमने जो है से दिर्ग चाप पर एक कोन बना दिया आइसी चाप द्वारा जो हैसे हमने किया ब्रीत के केंदर पर कोन बनाया तो आपका यह पर में यह थिरम यही कहता है कि केंदर पर का कोन पर इधी पर के कौन का क्या होता है दुबना होता है तो पर इधी पर अगर ठीटा कौन बना है तो के अंदर पर आपका टू ठीटा कौन बने गए तो देखिए यह प्वैंट हो गया तो इसको आप ध्यान रखिएगा तब पांच प्वैंट हमने पताया और आपको जो हल्स तक हैं को पहल्पेश्ए प्रतेस को सब्सक्राइन है आंच booking है अब में जो तो देखिए छाथा पॉइंट हम जो दे रहा हैं उसको ध्यान रखेंगे देखिए छाथा पॉइंट हम दे रहा हैं कि दिर्ध चाप तो देखिए छाप में बना को देखिए तो जो देखिए छाप में बनेगा वह अधीक बोई होता है वह अनीन बज़ती है देखिए छाप में बना कोनी क्या निवन कोनी यानि ये क्यों टैंगिल होता है ये क्यों टैंगिल होता है और लगुचाप लगुचाप में बना कोनी तो यह है आपका जो है सियाधीक बना हो अधीक बनाएगा आप फिरू सहीं मिलाएगा देखिए इसको जो है समझे लिया जाए मन लिया कि यह जो है देखिए यह आपका क्या है यह आपका जो है से लगुचाप है छोटा चाप है आप यह जो है से आपका क्या है दिर्ग चाप है देखिए बढ़ा कगा रहा कि अगर दिर्ख चाप में कोन बनाएगा तो वह निवन कोन होगा आगर लगुचाप में कोन बनाएगा तो वह अधिक कोन होगा तो देखिए दिर्ग चाप में जो है से कोन बना रहा है तो कोन किसके द्वारा बन रहा है लगु चाप द्वारा बन रहा है तो देखिए ठीटा का रहा है ठीटा इस लेस देन 90 degree and greater than 0 degree मारे ठीटा का मान जो है से 90 से छोटा होगा यानि इस दिर्ग चाप में इस दिर्ग चाप में अगर आप कोई भी कोन बनाएगा तो वह 90 से आपका कम आएगा लेकिन 0 degree से बढ़ाएगा लेकिन इस लगु चाप में दिर्ग चाप द्वारा जो कोन बनाएगा जो खी से छोटा होगा उन्हाफी से बढ़ाबता है तो तो एकी फिर्ग चाप में लगु चाप द्वारा जें की लगुचाप में दिर्ग चाप द्वारा बना कुन अभी कोन पता है तो देखिए यह है आपका एक पॉइंट हो गया चलिए 7 पॉइंट आईए का कि इसको द्याना कि अभी को दो भाग में बाट दीकिए यह मन लिया कि उसका केंदर का केंदर है तो इसका मतलब भी व्यास है तो ब्यास है जो जीवा है ब्रित की सबसे बड़ी जीवा ब्यास कहलाती है ब्रित की बड़ी जीवा को ही क्या कहा जाता है ब्यास कहा जाता है डायमीटर कहा जाता है इसी को the clear है कि diameter जा है से ब्रित कि धो पराबरन बांड दे है तो कर रहा है कि देथ है और तभित का कौन समकॉन होता है कि कि इस जीवा द्वारल कौन बनाईये ब्रिता आध्हाधा होगया है त्य जीवा द्वारल कौन बनाईये तमान लिया कि जीवा रदलबृत का क्या होता है अब जो है से आगे जो है से हम लोग सिखते हैं तो देखें साथ हो पॉइंट हमने सिख लिया चलिए आठ्वा पॉइंट के बारे में आप देखें देखें आठ्वा पॉइंट आई है चलिए चाकरी चतुर्भू समझिए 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 चतुर् बृत के परिधी Но पर पॉइंट ले करके इस चारो पॉइंट दोर कि गए है कि इसे को कहा जाता है चक्रिअ सब्सक्रिक डिए तो इसलिए क्या पूराम आपका काता है कि चक्रिये चत्रुखोज के समुख कौन संपूरग होते हैं तो संपूरग के बारे में हमने आपको बताया था क्या कि वे तो कौन जिसका जोड़ा 90 डेगरी एक 87 डेगरी हो को रिखो दूसरी की क्यain supplementary इंग्ल का donnया है यानुखर कुरर को को गलगा तरह कि इसका संपूरग की हो जाएगा मैं मैं इसका संपूरग जो हे से यह हो जाएगा आगरी जो है समुखको खोन के जोडियेगा क्वह ओने जोड़ कौन सी की दिएगा या कोन B आजोड कोन D की दियेगा तब आपका जो है जानत है कि आजाएगा इट सवसी डिग्री आजाएगा तब चक्रिये चत्रभुज के समूख कोन क्या होते हैं तब समूख कोन जो है से एक सवसी डिग्री को तब इस तरह से इसके बारे में समझ गए अब इसके बाद जो है से इसी में एक पॉइंट हम आपको दे रहा है कि शक्रिये समनांतर चत्रभुज शक्रिये समनांतर चत्रभुज आयत होता है शक्रिये समनांतर चत्रभुज जो है से क्या होता है आयत होता है आप दूसरा दे रहा है कि चक्रिये सम्चत्रभुज बर्ग होता है देखिए इसको समन दिया मान लिया कि चक्रिये समन आंतर चत्रभुज है मान चक्रिये चत्रभुज है लेकिन वह समन आंतर है तो जैसे मान लिया हम ऐसे बना दिया दिया है आपका समन आंतर चत्रभुज है लेकिन वह समन आंतर चत्रभुज है तो चक्रिये समन आंतर चत्रभुज अगर कि जियेगा तो चक्रिये समन आंतर चत्रभुज एक क्या होता है आयत होता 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 रहे ना देखिए ऐसे है तो यही चक्रिये समन आंतर चत्रभुज है यही चक्रिये सम चत्रभुज कहेगा तो सम चत्रभुज के सब भुजा क्या होता है तो यही चीज अगर बराबर आजाएगा मने सब भुज में बराबर हो जाएगा तो किलियर है कि किसी आयत की सब भुजा अगर बराबर आजाए तो किलियर है कि वह क्या आजाएगा बरग आजाएगा तो यह जो हैसे इसमें क्या है सब सिम आपका है तो यह बन गया बर्ग, आई क्या है, आयत है, तो आप दिहान रखिएगा, कि समनांतर अगर चक्रिये समनांतर चत्रगुज है, तो चक्रिये समनांतर चत्रगुज एक आयत बता है, अगर चक्रिये सम चत्रगुज अगर रहेगा, तो सम चत्रगुज एक क्या होता है, बर्ग तो देखिए आयत और इसके ऐसे आयत बढ़्ग के बारे में में अब आपको दे रहें कि आयत बारित के बारे में अपको समुझता हुआ देखिए आयत आयत को क्या कह जाता है रिखताएंगे लिए देखिए आयत के बारे में समझी है आयत है तो देखिए पर्तेत 90 डिग्री रहेगा ये है ये वी है इसी है ये क्या है डी है इसके बराबर रहेगा आयी इसके बराबर रहेगा आमने सामने का पर्तेत भुजा बराबर रहेगा इसके बाद दोनों भी कार्ण तो हैसे बराबर रहेगा तो देखिए आयत के क्या-क्या विसेस्ता है कपाला विसेस्ता है कि यह समनांतर चत्रगुज होता है दूसरा आपका इसका क्या विसेस्ता है तो दूसरा विसेस्ता आपका है कि यह भी पराबर सीडी रहेगा और इसके बाद इसमें क्या रहेगा कि A, D बराबर B, C रहेगा और एक और क्या रहेगा तो दोनों पीकर्ण बराबर रहेगा A, C बराबर B, D रहेगा ऐसे रहेगा तो देखिए अगर यह जो है सिक्या है कि आमने सामने की भुजा बराबर है दोनों पीकर्ण बराबर है फिर इसके बाद क्या रहे का देखिए विकर्ण एक दूसरे को क्या करते है विकर्ण शम्दिभाज करते है विकर्ण एक दूसरे को सम्दिभाज करते है यानि बराबर भाग में जो है सब विकर्ण एक दूसरे को बांडते है यानि कोहने का मतलब है कि ये ओ बराबर सी ओ और उसी तरह से बी ओ बराबर डी ओ ऐसा होगा यानि भी करने कि दूसरे को समधिभाज करेगा फिर इसके बाद जो है से और क्या है चौधा पॉइंट आपका दे रहे हैं क्या इसी में दूसरा पॉइंट में उसको एक कोवर पॉइंट हम दे रहे हैं कि कोण A बराबर कोण B बराबर कोण C बराबर कोण D बराबर 90 डिगरी तो इस तरह से जो है से परते कोण जो है से 90 डिगरी का होता है तो आयत के बार में आपके आप समझे तो आयत के आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है आयत के दोनों भी का लपरस्पर बराबर होते है आयत के परतेक कुन जो है से नपे डेगिल का पता तो इस तरह से आयत के बारे में जो है से आपने समझ लिए और जो है से बार्ग के बारे में समझ लिए तो देखिए यहां आपको लिख दे रहे हैं बार्ग बार्ग का मुतलब क्या होता है अस्क्वेर देखिए तो इस पॉइंट को जो है स्याब बारी की से इस पॉइंट को समझिये का देखिए बार्ग के बारे में क्यों देखिए देखिए यह बार्ग है यह बी सीथी तो देखिए बार्ग के पर दीख हुझा आखा उपरावर्ण देखिए दोठों भी करने खीद दिये हैं ऐसे तो देखिए बार्ग में जो हैसे सबसे पहला भी सिस्ता है कि यह भी समनांता चद्रुबजय यह क्या है शमनांता चट्रुबजय बता है देखिए दूसरा हम आपको बता रहे हैं कि A, B, B, C, C, D, D, D यानि सब भूजा बराबर होगा इसके बाद कोन A, बराबर कोन B, बराबर कोन C, बराबर कोन D बराबर 90 degree हो गारे में इसके बाद क्या जाएगा कि दोनें पीकार्न चाहिक जाएगा है इसके बादग जो है से हम आयत कह सेगते हैं यह है आयत बता है बर्ग को हैसे हम आयत को सेकते हैं चुकि आयत का सारा कुझ जो हैसे बर्ग में समाहित है अच्छा बर्ग में जो हैसे एक और चीज है जो आयत में नहीं है आयत में जो हैसे नहीं होता है तो देखें बर्ग में एक चीज़ क्या है कि अच्छाई भी जो हैसे पताये थे कि वो पॉइंट पर करता है तो आपको हम बता ही दिये कि ये ओ ये ओ बराबर आपका होगा सी ओ आई इसके बाद बियो बराबर डियो बियो बराबर डियो तो दिखिए इबर्ग में जो जो भी था बर्ग का जो भी गुन था उस सब गुन जो हैसे आयत में मिल गया देखिए यह समनांतर चतुर बुझ है आई सब जो हैसे सब भु भूजा बराबर है तो समनी गों नाइट्ध कुना ही गया। शे न को नानि की गे गोई ile ये करू वा जिस में पुर्ण और दूसरे को समधी भाद करते हैं जी डही कίν वर्ण को हम आयत बसक्ते हैं या निली पर दे पर्दीक बर्ग जो है पर्दीक बर्ग क्या होता है कि एक आयत होता है पर्दीक बर्ग आयत होता है पर्दीक बर्ग को हम आयत जो हैं से कह सकते हैं लेकिन पर्दीक बर्ग को आयत हम कह सकते हैं आयत को बर्ग नहीं करते हैं तो देखें परतेक बर्ग आयत होता है इस पॉइंट को हम लिखेंगे एक चीज जो हैसे इसमें जो हैसे और गुन है जिसको हम लिख रहा है कि ये सी परपेंडिकुलर होता है बीडिंग माने बिखर्ण एक दूसरे को लंबोत सम्दिभाज करते हैं तो देखें बिखर्ण एक दूसरे को लंबोत सम्दिभाज करते हैं इसमें हमने नहीं बोला है इसमें चेनको बोलेट है कि बिखर्ण एक दूसरे को सम्दिभाज करते हैं इसमें बिखर्ण एक दूसरे को लंबो लंबवत करते हैं लंबवत करते हैं अगर आप कहिए गार कि तो नहीं मिल रहा है तक पर पड़ेक बढ़ने को आयद हम कैसे कहते हैं तो देखें विकरने का दूसरे को समधिभाज करते हैं पॉइंट मिल गया की नहीं कि विकरने को करते हैं लेकिन आयत मिल रहा है इसलिए बर्ग को आयत कहना जो है से कव्याती स्वक्ति नहीं है बल्कि यह बात जो है सही है तो बर्ग आयत के बारे में समध्य के बारे में जो है सिर्फड़ा साफ को कि यहां पर हम लिख रहा है आपको सम्चत्रभुज को कहा जाता है रोंबस तो देखिए रोंबस में हम कहा रहे हैं आपको क्या है कि बार्ग बार्ग होता है बार्ग होता है नहीं कहा रहे हैं रोंबस में हम आपको कहा रहा है कि सम्चत्रभुज है यानि सब भुजा बराबर देखिए सम का मतलब क्या है तो सम का मतलब है कि बराबर तो सभी भुजा बराबर सभी भुजा क्या रहेगा समान रहेगा यानि बराबर रहेगा जो आपका क्या पर्ग में भी है फिर दूसरा आपको कह रहा है कि बिकर्म लंबवत सम्धिभाज लंबवत शम्धिभाज यानि बिकर्ण जो हैसे एक दूसरी को लंबवत सम्धिभाज करते हैं उस व भुजा क्या रहता है बराबर रखता है लेकिन पर्तित कोन बर्ग के बारे में हम कहते कि पर्तित कोन 90 डिक्री का होता है लेकिन इसमें हम इसके बारे में साहिलेंट है यानि कोन के बारे में जो हैसे कुछ नहीं कहा जा सकता है कोन कुछ भी रहे लेकिन ही दोनों भी सेस्था मिलना चाहिए समचत्र भूज में जो हैसे ये दोनों भी सेस्था मिलना चाहिए तब सम्चत्र भूज आपका रहेगा इस सभी भूजा समान रहना चाहिए और बिकर्ण एक दूसरे को क्या लंबो तो सम्धिबादी करना चाहिए यानि करने का मतलब है कि हम कह सकते हैं बर्ग के बारे में कह सकते हैं कि बर्ग एक सम्चत्र भूज है बर्ग एक आयत होता है कह दिये आयत होता है फिर इसके बाद जो है से कह सेकते हैं कि बर्ग क्या होता है पाचमा पॉइंट दे दिये कि बर्ग शम्चत्रुभुज सम्चत्रुभुज होता है यानि कहने का मुत्रब है कि समचत्रบूज के जो भी पी सेस्ता है रूमबस का जो भी पी सेस्ता ही वबर्ग में मिल गया था तब बर्ग को हम क्या-क्या क Chili है यास मिल रहाएगी नहीं तो यास मिल रहा है अब आप मालिया कि कहीं कि क्या समझत्र मुझका सभी कुल 90 डिकरी का होता है तो कों के बारे में यहां पर कोई जिक्र नहीं किया गया तो जब पॉन के बारे में कोई रूमबस के बारे में ध्यान रखिएगा कि सम्चत्र भूज यानि कि सम्हें बूजा यानि चारो भूज भूजा समानों होना चाहिए और याद रखिएगा चाहिए करण लंभोत सम्दीभाद बना चाहिए और कोई कहेगा कि क्या भी कर्ण इसका दोनों बराबर होता है तो इसके बारे में तुम नहीं कुछ सम्चत्र बना चाहिए चरह से बारत के बारे में बता दिया समचे तो बोज के बारे में बताया तो सारे पोईट गुन को अख़िया दिया हुथ ही कोई डिफ़नीशन आप है अब उस पर जहसे छल रहे होंगे सारा एज इंसीं से धियां रखना है कि भांग देह के एक अब्द कर पतांग में जा रहेओ शर्बांसम और समरूप के बार में तो देखिए सर्बांसम सर्बांसम का मतलब हो गया कॉंगरुएंट आएक हो गया सर्बांसम का मतलब आपको समझना है कि दो फिगर सर्बांसम आएक देते रहे हैं यहां लिखते रहे हैं शमरूप तो इसको कहा जाता है सेमिलर सेमिलर तो देखिए सर्बांसम का मतलब है कि दो फिगर को जो है से सर्बांसम हम तब कहेंगे और सिमिलर जो है से दो फिगर को हम सिमिलर कब कहेंगे तो इसमें क्या है कि सेप इसमें भी सेप आई है और इसके बाद साइज आई है तो समरूप का मतलब हो गया कि सेप सेम होना चाहिए आई सर्बांसम का मतलब है कि सेप सेम होना चाहिए आई साइज जो है से यह भी सेम होना चाहिए यानि सेप दो फिगर सर्बांसम तब कह लाएंगे जब उनका सेप और साइज सेम रहे है और दो फिगर जो है से समरूप तब कह लाएंगे जब उनका सेप सेम रहे है और साइज के बारे में कुछ भी नहीं बोला चाहिए कि साइज क्या है साइज कुछ भी रहे है लेकिन सेप सेम रहे है तो उसको सर्बांसम कह दाए अगर मानलिया कि shape और size यानि आकार, shape का मतलब क्या हो गे अक्तिती उसका और आकार अगर दोनों same रहे तो बहुत सर्बानग समाएगा गांगूरेंट रहेगा और अगर shape same रहे और size कुछ भी हो तो उसको similar कहा जाएगा कि समरूप का जाएगा जैसे एक फीगर को अगर उठा करके δूसरी फीगर पर रख दिया जाए तो वह न थोड़ा-सा बढ़ा हो न छोटा हो कि सीम हो कि सीम हो तो उसको कहा जाएगा कि सर्वानसम्ण आठी और मानलिया जैसे मानलिया कि एक एक बड़ा भाई है एक छोटा भाई है लेकिन दोनों का जो है जब एक बड़ा भाई है एक छोटा भाई तेक्रियर है कि उसका साइज अलग-अलग हो गया लेकिन अगर कॉंस्ट्रक्शन के हिसाब से देखा जाए तो जोगी देखा जा रहा है उसके आंखों को देखा जा तो दोनों भाई का सेम आ रहा है तो उसको हुम समरूप कहेंगे और सर्वाइशन का मतलब हो गया कि साइज भी से महना चाहिए और सेप भी से महना चाहिए तो जैसे मान लिया कि इसमें जो है से सर्वाइशन समरूप के बारे में जो पढ़ना है तो देखिए तिर्भूज के लिए क्या था तिर्भूज के लिए तिर्भुज के लिए था एक एस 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 बूजा भूजा भूजा यानि अगर एक तिर्भूज की तीनों भूजा की अलग अलग बराबर हो तो दोनों तिर्भूज सर्वाइशन पहू एक और इसमें थिवरम था Akees Aak मने अगर किसी एक दिर्भुज की दो भुजा रुजा रुजके बीच का कौन किसी दूसरे दिर्भुज की दो भुजा रुजके कोन की अलग-अलग बराबर हो तो दोने तिर्भुज रुजा पांचा एक और था एक और था को क्या Asea कि अगर किसी तिर्भुज के दो कौन और उसके बीच की भुजा की अलग-अलग बराबर हो तो दोनों तिर्भुज के लिए क्या था हिए के लिए dai that means a तो समरुपता के लिए अनको गेशीश मरूपता कि अनको इस दिशे तिर्भुज के तीनों अलग-अलग बराबर हो तो दोनों तिर्भुज क्या होते हैं शमरुप्त असरा कंशी समरुप्क के बारे में जो है से देखिए एक क्या है कि मन लिया है कि यहां तिर्भूज है A, B, C आ यहां यहां तिर्भूज है P की Y तो एक थियूरम आपका है कि दोनों तिर्भूज समरूप कहलाएगा तिर्भूज समरूप कहलाएगा जब A, B, P A, B, P, Q बराबर B, C, P, Q, R बराबर क्या A, C, P, P, R यानि दो तिर्भूज है समरूप तब होते हैं तो क्या होगा तो तिर्भूज A, B, C शमरूप तिर्भूज समरूप का देखिए चीन ऐसे दिया रहा है समरूप तिर्भूज पी की वार ऐसा फिर इसमें जो हैसे एक ठीरम आपका है कि समान कोनों की सामने के भूजाओं कानुपाद समान होता है शमान कोन समान कोनों की सामने के भूजाओं कानुपाद शमान कोनों की सामने के भूजाओं कानुपाद शमान कोनों की सामने के भूजाओं कानुपाद समान कोन जल से देखिए मान लिया कि यह की तिर्भुज है, यह आपका ठीटा है, यह आपका अल्भा है, यहाँ का अल्भा है, आई बीड़ा है लिकिष्टरा का रख यह कि इसमें आपको जो वैसे यही कहा जा रहा है कि इसको मांगे लिए कि इसको डीए एफ तो चली आलफा के सामने के भूजा आई यह बटे अब आलफा देखिए आलफा यहां है तब डीएफ समान कोनों के सामने के भूजा का नो पाक समान होता है ना आलफा बराबर बीचे है आलफा के सामने इसमें क्या हड़ी यह बटे तो इतना बराबर बीटा आई यह तो बीटा के सामने यह भी है आई इस बीटा देखिए यहां बीटा है तो इसके सामने डीई है और इसके बाद आईए बीटा आईए तो यह है आपका क्या रिया है यह आपका बड़ा बड़ा है तो इसकी रम को जो है से नहीं भूलिएगा कि समान कोनों की सामने के बुजाओं कानुपात क्या होता है शमान होता है तो यह जो है से क्या आई सब किसके लिए है तो यह समरूपता में जो है सेसब परमे है पिर इसके बाद जो है और इसमें जो है से प्रमे हम दे रहे हैं जिसको आप दिहां रखिएगा देखे इसमें जो है से हम तीसरा प्रमे आपको दे रहे हैं क्या आप देखे तीसरा प्रमे लिख रहे हैं कि तिर्भुज A, B, C और तिर्भुज D, E, F, समरूप तिर्भुज क्या है ABC सम्रूप गया है तिर्भुज दिये तो इसके बाद कह रहा है कि किसी तिर्भुज अगर दो तिर्भुज जो है से सम्रूप है तो उनकी संगत भुजाओं कानुपात क्या हता है सम्रूप गया है तो देखें यहां जो है इतना तक आप समझे यहां इसके पाद जो है इसके बाद समपर भी हम ले जाएंगे जो उसको आप देखिए शम्रूपता पर ले जा रहा है देखिए क्या कहा जा रहा है कि यह बीची तिर्भुज है आया तिर्भुज आपका पीखी वार है तो देखिए आपको जो है तो तीसरा चीज़ क्या बताने जा रहा है कि यह बीची तिर्भुज ए बीची सम्रूपते भुदी पीकी वार तो एरिया उफे ट्राइंगल ए बीची यहार मतलब एरिया च्छेटपल समदियेगा बाइ एरिया उफे ट्राइंगल पीकी वार बराबर क्या ए भी औस्क्वार बटा पीकी वास्क्वाईयर बराबर बीसी यह बराबर बाटे वार रस्क्वाईयर कि यहां आपको ध्यान रहना चाहिए कि यहां कौन जोए इस कोन के बराबर हा आई को जोए से इस कोन के बराबर है इस को तो देखे ऐसे होता है जो बहुत इंपोट्रिंड तो देखिए इस तरह का है कटैंसल सारे चीज़ को जो है सब्सक्राइब कर देखें कि दो समरूप तिर्भूज दो समरूप तिर्भूज के छेत्र फल एक सोपचीज तथा च्वातिस है तो शंगत भूजाओं कानुपाद संगत इस शंगत भूजाओं कानुपाद बराबर डौट लौट आपको बतानाacious ऑप जीयां फटिंग चट्वा पूड फूट किया जाता है करता उब tér Nat сор due स्ञोज आप यापफल रिखेंगे सेङन तो अब बाई यहां क्या कर दीजिएगा 202 y2 बराबर 125 बराबर 36 इसल rapt दीजिएगा बताईए तो पचिष 125 थाना 125 नहीं लिखिए 25 ख़ाली चोईगे तो इसको लिख दीजिएगा कि 25 बराबर 36 इसको पूछा जाता है इतना अनसान है फिर भी जो है से इसको पूछा जाता कर चाहिए अब इसके बार जो है से बता रहा है उस पर जो है से नजर रखिया देखिए आगे जो हम बता रहे हैं उस पर जो हैसे द्यान रखना है देखिए थेल्स प्रमे जो हैसे आप समझें थेल्स थीरम तो थेल्स थीरम में देखिए यह थीरम क्या था आपको कि यह एक तिर्भुज है तो इस थीरम में थेल्स महदे थेल्स मैथमेटिक्स थे उन्हों ने कहा कि किसी तिर्भुज के दो भुजाओं के मथ बिंदू को मिलाने वाली रेखा कोई तिर्भुज है दो भुजाओं के मद बिंदू को नहीं उदूसा थीरम है दखिए थेल्स के रम इसा इसा है किसी तिर्भुज के किसी एक भुजा के समनांतर खीची गई रेखा दो आने भुजाओं को समान अनुपात में भीभाजित करती किसी तिर्भुज के किसी एक भुजा के समनांतर खीची गई रेखा दो आने भुजाओं को समान अनुपात में भीभाजित करती तमाब लिया कि ये भी C एक तिर्भुज है आई इस तिर्भुज को जो है C कैसी रेखा है देखे यह एक रेखा है इमालिया की यह लेकर रेखा है जो P और Q दो बिंदुओं पर इसको क्या कर रही है काट रही आई यह P किव जो हैं से B C को समनाँतर है PQ समनांतर क्या है आपका PC तब PQ अगर PC के समनांतर है तो यह है आपका परमे कहता है कि AP बटे PB AP बटे PB बराबर EQ बटे QC यानि कि किसी तिर्भुज की एक भुजा यानि BC भुजा के समनांतर खिजी गई रेखा दोआन भुजा AP और क्या बच गया ऐसी को समान अनुपात में भी भाजित करती है यानि AP बटा PB बराबर EQ बटा QC ऐसा हो तो यह जो हैसे यही आपका जो हैसे फिल्स परमे या इसी को कोई ऐसे बोलतेगा तो नहीं घब रहिएगा कि मालिया की कह दिया AP अब बटा AB ये पी बटा ये पूरा तो इध्रो कह दिरीगा की ये क्यों बटा पूरा तो क्या कहिएगा की ये क्यों बटा अब पूरा अमने ये सी ये अमन लिया की उलाट के कोई कह दिया ऐसे आपको कह दिया की BP की BP कह दिया आप BP बटे कह दिया क्या AB तो उसी तरह से इध्रों बोल दिरीगा CQ बटा कि AAC तो इस तरह से जो है से यह सब आपका क्या है यह थेल से प्रमे है तो थेल से प्रमे का स्टेटमेंट आपको दिया रखना है क्या कि किसी तिर्भूज के एक भूजा के समनांतर खीचे गई रेखा दोआने भूजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है तो देखिए दोआने भूजा के समान अनुपात में क्या किया विभाजित करती है चलिए इसके बाद जो है पाइथो गोरस प्रमे तो आपको याद होगा पाइथो गोरस प्रमे पाइथो गोरस प्रमे पाइथो गोरस थीगा तो इस पर में जो हैसे सब लेका याद रखता है आपको भी याद होगा तो देखिए ऐसा है कि यह एक सम कोन तिर्भुज है आयह कोन जो हैसे क्या है यह कोन आपका 90 डिगरी है तो इसको हम P कर रहे हैं या इसको P बेस है इसको आप समझ रहे हैं जो है से आप जो है से याद रखें बहुत इंपॉर्टेंट है कि यह मान लिया कि कोई किर्भुज है यह बी सी एक तिर्भुज है आप कोन एक का समझ भाजक जो है रहे हाई डी है याई कोन पराबर है यह डी है तो देखिए यहाँ पर जो हैसे काफी टीक लगा दिया है इसको ध्यान रखिएगा देखिए बेरी बेरी इंपॉर्टेंट है बी आई है तब कोन ए कारधक क्या है बताई है कोन ए कारधक एडी है तो जो लिख रहा है इसको याब रखिए तो एबी ये बी बटे ए सी बराबर बी बटे सी डी ऐसा बता है तो इसको जो है सिद्यान रखिए इसको नहीं बुलादा कि किसी तिर्भूज में ये कोन का आरधक अगर एडी है तो एबी बटा एसी है बराबर बी बटा सी डी है कि इबटा एब बराबर इबटे ए इससे जो है से एक सरहा जो है से पोजिशन को लाया जाता है तो इसको जो है से द्यान रखिए तो अब आगे जो है सब दालते हैं सारे पॉइंट को जो है से आपको द्यान रखना है कि कैसे क्या बता है कि देखिया देखिए इस तीन ठो रेखा है आयह तीनो रेखा जो है समनांतर है इल वन है इल टू है क्या है इल प्री आ इसको एक रेखा काट रही है इसको एक कौन रेखा मन लिया इसे काट रही है इसको तो देखिए इल वन है समनांतर क्या है तो देखिये यह जो है सिधा काट रही थी, एक 3, एक 6 रहा है, जो इसको सिधे काट रही है, जो इस मतलब नहीं है, इसको इस समान अनपाट रही है, यानि इस लेंथ को अगर मन लिया, कि ये कह दिया जा एक राब B आई इसको C आई इसको अगर D कह दिया जाए तो जानते हैं क्या होता है आपको A by B बराबर C by D हो मने A और B का अनुपात वही होता है जो C और D का अनुपात तो इसको जो है से आपको ध्यान रखना है कि यह जो है L1, L2, L3 समनांता रेखा था आई इसको 2, 3, 1, 6 रेखा जो है समान अनुपात में क्या करती है इसको काठती है तो देखिए ऐसा होता है तो इसको भी ध्यान रखिए गा अब देखिए इस अनुपार्स रेखा अनुपार्स रेखा इसको भी ध्यान दखिए गा देखिए या एक वरीत है अमान लिया की एक खोर जो है से इवरीत है तो इसकी 3D R1 है इसकी 3D क्या है R2 है तो इह जो है सी अनुपार्स रेखा तो अनुपार्स रेखा के लंबाई क्या हो गया ये भी तो ये भी बराबर जानते हैं क्या होता है अनू अस्पार से रेखा के लंबर तो देखिए केंद्र मांन लिए एकी जो है क्या क्या एक क्या है आ एक आ Suppose जोट्पी वर वानू एक्ण्द्रों के बिच की दूरी का स्वेर गटाओ त्रिजियाओंगगु अंतर का त्रिद्याओं के अंतर के अस्पार के क्या अंडरूट यह हो गया नूँ असपर्स रेखा की लंबाई आई यह तो देखिये तिरिये कस्पर्स रेखा की लंबाई आई यह तो देखिये इसकी त्रिद्या एक आरवन है इसकी त्रिद्या मालिया क्या है आया है आई यह आपका ए और बी बिन्दू जो है स्पर्स रेखा आई आपका क्या है बी और गी तो यह भी बराबर अगर आपको निकालना है मनुकर वने प्रिया का स्पर्स रेखा यह की लंबाई वैं थिकि दूरी का इंदरों के बीच की दूरी का स्कुंआ humor आज आपको ट्री व्यांके जोह विर्यांके जुड़ कादि ब्हुलर स्पर्षEC नजकर की अब इसके बाद का चेजिए से ऐस पर से रिछा मन लिए हैं सपर से रिखा किता हैं कि पिर किया है किस्ध मान लिया कि इसका रिखा itself इसके बाद आईए यहां पर आईए तो यहां पर अगर यह भी बराबर कोई पुछेगा कि यह भी बराबर क्या होगा स्पर्स रेखा की लंबाई आपका क्या होता है तो देखी एक थिवरम है कि बरीत के केंदर से अगर असपर्स बिंदू को मिल बरीत की थिरिदिया असपर्स रेखा पर लंब होगा तो यह तिरियर है कि क्या जाएगा यह जो है आपका कौर ना जाएगा कि इसका मुतलब कि क्या जाएगा यह जो है तो अगर बन लिया कि बिंदू है तो यह पी अस्वेर अब माइनस आर अस्वेर का क्या अंडर हो और अगर अईसा करेगे तो इस्वा संघर आपका शक्कcale रिखा कि नंगा यह जारैं कि ब॰िट की तिरी ऐसर रहे महां पर लंग होती है कि ब॥री की त्रिख्ञा तो कि अजशित्या कि अगर ऐस पर रहे माई होगो हस्पार से रिखा पर लंब बती है देखिए मालिया कि यह एक बृत है आया हस्पार से रिखा तो त्रिधिया अगर यहां से रिख के केंदर से इसको मिलाईएगा तो यहां से रिखा पर लंब बती रखिएगा कि बृत की त्रिधिया अश्पार से रिखा पर लंब बती चलिए इतना चीज को देखिए और इसके बाद जो है से आगे देखिए अजय से माल लिया कि एक खोश्चन हम देखिए कि किसी बृत आपको जो है सियानु असपर सरेखा की लंब बताना है दो बृत के केंद्रों के बीच दो बृत के केंद्रों के बीच की दूरी जो है बीच दूरी दो बृत के केंद्रों के बीच की दूरी आपको क्या है तेरह सेंटिमीटर है तथा आरवन और आईटू का मान दिये हुए है मने पहला बृत के दूरी जा और दूसरा बृत के दूरी जा जो हैसे हम दे रहे हैं तो पहला बृत के दूरी जा दूसरा बृत के दूरी जा जो हैसे हम क्या कर रहे है आपको दे रहे हैं तो पहला प्रिद के त्रिज्या मान लिया कि तीन है और दूसरा प्रिद के त्रिज्या जो है से दो सेंटिमिलर तो पहला कोशन हम इसमें दे रहा है कि यह अनु असपर सरेखा की लंबा अनु असपर सरेखा की लंबाई बताईए और दूसरा प्रिज्या जो है कि त्रियक असपर सरेखा की लंबाई आपको बताना तो चली अब आईए और अनु असपर सरेखा आईए और अनु असपर सरेखा की लंबाई आईए तो इसमें क्या था कि केंदरों के बीच की दूरी का स्कुए है इसमें फर्मुला क्या दिये थे कि केंदरों के बीच दूरी गहटाओ गहटाओ क्या कहे थे तो अनु असपर सरेखा में की त्रियाओं के आउंता क्या स्कुएर का अंडर रूप कहे थे तो बिल्कुल एक करिक दूरी का अंडर रूप के जो है इतना से इसमें करिया यह साथ चलिए दूसरा आप माली आएके बनाएंगे तो त्रिया कस पर सरेखा त्रियाज असपर सरेखा की लंबाई पर आई है तो इसमें क्या कहे थे कि केंद्रों के बीच दूरी का स्क्वेर और माइनस तिर्जियाओं के जोड का दिवल असक्वेर इसका क्या अंडर रूप तो तेरा के स्क्वेर माइनस क्या बोलेंगे तो तीन जोड दूर का दिवल स्क्वेर आई इसका अंडर रूप तो यह आप वा जाएगा एक चोणो माइनस तीन दूप पांस का पचीस आजएगा इस घट जाएगा और पचीस घट गया इसके बाद चार इसके बाद चार इसके बाद चार इसके अंडर नहुं जाएगे दिचा एक सोचुगा आम इस लिख्या देगा मारे सेट तो यह जो है तिरियक अस्पर से लेखा के लंबाई 12 सेंटिपिडर आ गया और अनुए अस्पर से रेखा के लंबाई एंडर रूप एक सब और सटर करेगा तो अराम से जो है इसको हम बना सकते हैं मन लिया की कोई ब्रीत है, अब ऐसे ही जो हैसे ब्रीत के पारे में कोश्चन कर दे रहा है, जैसे ये कोश्चन कर रहा है, कि ब्रीत की त्रीजिया, कि ब्रीत की त्रीजिया जो हैसे पांस सेंट इमीडर है, और असपर्स बिंदू से केंदर की दूरी 13 सेंट इमीडर है, तो कह रहा है, कि असपर्स रेखा की लंबाई बतर है, बिल्कुल असान है, अधिकी समझ रहा है, मालिया यहां से जो हैसे इस पर असपर सरेखा की चागिया है यहां जो है तो बृत की त्रीदिया असपर सरेखा पर लंब होती है क्लियर है फिय त्रूला पक्ता है अब इसके बाद देया है आपको 13 देदिया आई इसके बाद जो हैसे बृत की त्रीदिया 5 दिया कि यह जो हैं से आप निकाली लीजिएगा पीक्यू पीक्यू प्या निकाली एगा बताईए तो चलिए पाई जो गुरस पर में से आ जाएए 13 हस्क्वार है हम माइनिस पांच के स्क्वार का परड़ में एक सच्वालिस का अंडरूट यानी बारस सेंटी में रपका जाएगा इस तरह से यह कोश्चन जो है से ऐसा कोश्चन किया गया है मिसा किया जाता है चलिए एक जो हैसे थिर्म आपको हम बता रहे हैं कि किसी तिर्भूज के दो भूजाओं के मद बिद्धों को जोने वाली रेखा तीसरी भूजा के समनांतर और उसकी आधिवती है देखिए बहुत इपॉर्टन पर में है किसी तिर्भूज के दो भूजाओं किसी तिर्भूज के दो भूजाओं के मद बिंद्धों मद बिंद्धों को जोड़ने वाली रेखा जोड़ने वाली रेखा तीसरी भूजा तीसरी भूजा के समनांतर जमांतर देखिए और आध ही और आध ही तो देखिए इस पॉइंट पर दिटेखा पोती है देखिए ध्यान दीजिए इस तिर्भूज को क्या सिक विषे था a यह एक तिर्भूज है जो है को कि इसका मद बिंद्धों मान लिया एई है यह पर आबर है मदभई बिन्दू मुलिया कियो है ? तो कह रहा है कि यह रेख़ा यह 20 वे платच इसको इसको मिलाने यानि कहने का मुतलब है कि यती ये पी बराबर पी बी और फिर क्या है ये क्यू बराबर क्यू सी यानि मत बिन्दू दोनों है तो तो देखिए दो निसकर्ष निकल रहा है PQ समनांतर B-C अरै देखिए दूसरा क्या इसकर्ष निकल रहा है PQ बराबर एक वटे दू B-C यानि B-C का आधा हो गया यानि P-Q जो है से B-C के समनांतर होका और B-C का क्या होका कि इस तरह से जो है से इस कोश्चन को जो है आप देख लिए यह बहुत इंपॉर्टेट तुदल था किसी तिर्भुज की दो भुजाओं के मद बिन्वों को जोड़ने वाली रेखा तीसरी भुजा के समना अंतर और उसकी आधी देख लिए कि अब इसके बाद जो है से कोश्चन पर चलिए कि इसकोश्चन पर जो है से हम लोग चलते हैं कि कुछ कोश्चन को हम ला रहे हैं जिसको आप देखिएगा कराय कि तिर्भुजेवी सीमें तिर्भुजेवी सीमें कोने कारधा केड़ी है कि देखिए एक फिर्भुजपना दिया है कि यह पीसी है कि हाकार आए कि कोने कारधा केड़ी है मने जो है और अर्धाक है कि और इसके बाद यह दे रहा है पांस सेंटिमीटर यह दे रहा है छो सेंटिमीटर तो इसमें आपको क्या पूछ रहा है उस पर ध्यान दिये तो इसमें कह रहा है कि B D A by D C बराबर क्या पूछ तो देखिए यह तो पिल्कुल हमने एक धीवम बताया कि दीश बाई दीश पर दीश पर दीश पर दीश पर दीश चलिए आगे जो हैसे देखते हैं चलिए अगला कोशन देते हैं कि अगला कोशन में जो हैसे आपको ज्या का रहा है कि A B C एक तिर्भुज है देखिए अगला कोशन में ऐसे का रहा है कि एक तिर्भुज है A B C कोन एक आर्धक A D है A D जो है कोन एक आर्धक है यानी या इक कुन बराबर है A D आपका क्या है A D आर्धक है चलिए इतना दिये हुए है फिर इसके बाद जो हैसे क्या घरा है कि A B बराबर जो हैसे दोस सेंटीमीटर है A B C आपको ऐसे दिया है यह भी दिया है A C दिया है चलिए उसे कोई दिकत नहीं है तो यह भी बराबर ही दोस सेंटीमीटर दिये है आई इसके पाद ही पुरा जो हैसे आठ सेंटीमीटर दिये है पुरा आठ सेंटीमीटर दे दिया है तो कर आए कि B D की लंबाई जो है आधार B C को D बिंदू पर मिलाती है यदि यह भी दस सेंटीमीटर B C आठ सेंटीमीटर तथा एसी छो सेंटीमीटर हो तो B D की लंबाई आपको बता है कि B D की लंबाई जो है सिख्या आपको यानि B D आपसे पूछ रहा है आपसे कौन पूछ रहा है आपसे जो है कि X पूछ रहा है ऐसे मन के चलिए इस पूछीन पूछ समझे इसा नठी दिया हुआ है क्या-के दिया हुआ है saving इसी पूछ सेंटीमीटर इसी सwers देFS का सेंट बताई है कि अर्द submission कर रहा हुआ है ए और क्या दिय हुए है सब हेस्टेमीटर इस शो सेंटीमीटर इस संटीमीटर होग मां सूछ तो X बताईए कि X बराबर डर्डर क्या है तो चली अभी अभी जो हम तुरम बताएं थे उप्रामें इंपॉर्डेंट परमें भी कहां से कि अगर यह है अर्धक है इस कोन का तो दिस बाइ दिस बराबर दिस बाइ दिस तो चली उसी थीरम पर आएए तो क्या आएगा चोबटे 10 आएगा की नहीं चोबटे 10 बराबर CD अब आई क्या आएगा X CD बाइ वोला तो अब इसके बाद जो है से नहीं होका तो काट दीजिए दू तीया चोबड़ दू पच्छे 10 तो तीन बटे 5 बराबर क्या जाएगा कि यहां से यहां तक आठ है इसको जब एक्स और कि एक्स है तो यह आपको आठ घटाविक सब्सक्राइगा तो पीछा दिछे गुना कर दिए तर्फिरी एक्स परापर बताईए ताठ पचे चालीस आ माइनस पांच तो पांच तीन आठ इधारा जाएगा आठ एक्स परापर चालीस ताठ पचे चालीस पांच तो एक्स का मान जो है से आपको क्या जाएगा एक्स का मान जो है से पांच तो इस कोशन को बना लिए चली एक आगला कोशन लेते हैं इस सरा क्यों कोशन आप ना पाते हैं कि नहीं आपको जहां देखते हैं कि या है कि एक तिर्भूज है तो चलिए इस तिर्भूज को जो है यह कि ए भी सी करी जहें देखिए eldै डि जो है सेंविसी के समनांतर है तो यह को क्या दे दिया है कि detect उसको लिए दिया है यह दू सेंटिमीटर दिया है अई दू समलव पांच सेंटिमीटर दिया है यह इसके बाद पूछ रहा है BC तथा AD BC पूछ रहा है मने X पूछ रहा है इसके पाद क्या पूछ रहा है यह पूछ रहा है और BC आपको पूछ रहा है तो यह पूछ रहा है तो चलिए इसको जो है से बिल्कुल दूर्म लगाते हैं तो क्या है कि इसको जो है से देखिए जब यह समनांतर है तो थिल्स प्रमे लगा देजिए तो चलिए थिल्स प्रमे से लगाई ए तो इब टे न तो दू बटे दू द समलो पांच बराबर बताईए तीन पॉइंट दू आप बटे क्या लिखिएगा तो यह लिखिएगा ने इसी इसी तो इसके बाद जो है से आपको काट भी सकते हैं यहां से इसको काट दीजिए 16 दूनी 32 वन पॉइंट सीक्स हजाएगा तो तीछा तीछा तीछ से गुना कर दीजिए इसी बराबर क्या जाएगा तो दू दसमलाव क्वाँ अचे आगुने एक दसमलाव छो तो 16 पचे 80 की 0 हाथ में 8 आज 16 दूनी 32 वन चालिस की 0 हाथ में 4 32 वन चालिस न हो गया तो देखेगा क्या लिया चार सेंटीमीटर आगिया किसकी लंबाई आगिया यह इसी की लंबाई आगिया लेकिन वाई आपसे पुछ राए तो वाई बराबर तो आप क्या लिखियेगा तीछ समलाव दू जोड इभी दो जोडियेगा ना तो यह जोडियेगा तो पलस चार चार तीण साथ दसमलाव दू सेंटीमीटर तो वाई का मान आपका क्या गया साथ दसमलाव दू सेंटीमीटर देया है अगर चलिए अभी एक्स के मान आपसे पूछ रहा है यह जोडियेगा आपको पूझ रहा है तक इसको जो है से कैसे बनाएगा तर देखी यह जो है से आपको लग रहा है कि यह जो है से क्या चिTalk में है यह जो है से क्या समरूप तिरभुज का मामला है ना त् eliminates झोटा तीर जो है झोटा तो चोटा तिर्भूज कि आप बाहर निकाल लीएगा न तो यह जो हैसे आपसे आसानी से बनेगा कि क्या होगा देखिये इसको जो हैसे हम कैसे बनाते हैं ध्यान दखिये Isaac यह तक तो आप समझे गया कि वाइन कामान आपको देके गिए ओइसके के बात जो हैं और हम क्या बनाते हैं कि एक और चिरी writings का मां बन बताना हाँ तो देखिये इख फॉड़का तीबुज है तो इसको हम निकाल दिए आई बढ़ा तीबुज एक है तो भातीबुज है तो यह जो है इसे आपका दून है आई इसके बाद जो है से यह क्या है तीन दसमला दू है और इसके बाद यह पूरा क्या है तई दू आई जोड़िये गाना ते चार दसमला पाँच आजएगा आई यह अभी अभी आया था क्या आई एक से कामान बताना था तो इसके बाद अब बताईए अब क्या होगा तो अगर दो तिर्भुज समरूप है समरूपता प्रमे लगाईए शमरूपता का प्रमे लगाईए तो दू बटे चार दसमलो पांच है कि बटे क्या लगा देएगा कि ग्रू बटे चार दसमल पांच है बराबर ही बटे ही ना जाएगा है लेकिन आको क्या किस का मान निकालना है आपको जो है से बीसी का मान निकलना है तो बीसी का मान निकलना है तो क्या आजाएगा बीसी का मान आप बीसी का मतलब भी फूरा आ गया न तो बीसी का मान निकलना है तो देखिए यह आई तिल्गू जब समरूप आ गया तो समरूप आ गया तो D का मान तो नहीं दिये हुए है या D दिये हुए है D का मान आपको 4 cm दिये हुए है जो हमने नहीं लिखा था या जो है से 4 cm दिये है तो इसके बाद आई है तो दू बटे क्या लिखिएगा दू बटे चार द समलो पांच दू बटे इस दू बटे चार द समलो पांच बराबर क्या चार बटे बताईए चार बटे एक्स दीस बाई दीस बराबर क्या लिख दिये बराबर लिख दिया आग को कि दीस बाई है एक्स तो यह दूसरे काट दीजी जेगा तू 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 नी चारे गुणा कर दीजी तो एक सो बराबर क्या जाएगा नौ सेंटीमीटर तो देखिए यह भी जो हैसे आपका बन गया कोशन तो इस तरह से जो हैसे भी आपका कोशन बन गया अब इसके बाद जो है देखिये क्या है कि ABC एक तिर्भुज है ABC एक तिर्भुज है आया है आपका PQ है आप PQ समनांतर क्या है और क्या क्या दिया हुआ है उसको जड़ा सा देख लगते हैं कि AP बराबर 2 इसके बाद BP बराबर 6 इसके बाद मैं BQ बराबर 3 कि 3 दिया है तो BC मैंने X इसका जो है समान आपको बताना है कि X बराबर चलिए इसको क्या करेंगे कि छोटा किल्भुज को अब बड़ा किल्भुज को जो है से अलग अलग निका लेकिती है आई इसके बादम से कामर में लगा देंगे तो इसके दूर है और यह है आपका क्या है यह तीन है आई जो है से पूरा क्या है तो इता आठ न हो जाएगा अच्वा दू आठ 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 आए बराबर तीन बटए एक्स तो दूचओं का आठ है चार्न हो गया तो इक्स बराबर क्या है वारा से कऱके या गए झा पामार 16 संट्टिमीटर इस तरह से आपका हीश भी बन गया चलिए अब आगे जो हैसे 23 तरह से तिर्भूज को जो हैसे बाहर निकाल करें के सुचिएगा नहीं तो जो हैसे गलत आपका हो सकता है गलत हो जाएगा कर आए कि किसी सम्भूभूज के सभी अंतर कोनों का जोड़ 1440 डिग्री है तो बहुभूज के भूजाओं कि सम्भूज के सभी अंतर कोनों सम्भूज के सभी अंतर कोन का जोड़ क्या है 1440 डिग्री है तकार आए कि तो भूजा तके सम्भूज अंतर कोनों का जोड़ जो है तो सभी अंतर कोनों का जोड दिया है तो सभी अंता कोन का जोड़ क्या होता है। तो दू एन माइनस 4, 9 to 90 तो सभी अंता कोन का जोड़ जो है। से आपको यही नहीं है, तो इतना कमान जो है से आपको दे दिया है यह चोदो सो चालिस। यह तो निकल ही जायगा, अब भी निकाल जेक्ट है। तो यह तो बिलकुल फर्मूला पर आपका था, तो इस पर जो है, यह जो कोई कढ़िन कोश्चन नहीं था, तो इसको जो हैसे आपने घ्या कर लिया बना लिया। चली एक कोश्चन जो हैसे ऐसा दिया है। देखिए यह एक जो हैसे प्रीत है, सरकिल है। आया हूँ इसका के अंदर है। आदेखिए तो पून जो हैसे ऐसे दे रहा है, बना रहा है। तो देखिए यह चाप है, आई इस चाप द्वारा जो हैसे कौन यहां पर जो है। यह कौन जो हैसे क्या बनाया तो यह कौन 15 लिगरी का बनाया। इस कौन का मान पूछ रहा है कि क्या हो। एक सुबराबर जोंटर। तो हम आपको बताएं है कि कि एक ही चाप द्वारा केंद्र पर बना कौन उसी चाप द्वारा परीधी पर बनाये गए कोन कार्दूना होता है। तो इसका मतलब है कि कैसे बनेगा। तो परीधी पर अगर मान लिया। तीश डिग्री है। परीधी पर अगर मान लिया कि तीश डिग्री का कौन बना है तो तीश डिग्री पराबर क्या होगा। तू एक सुझाएगा। उसे मैंने जो परीधि पर्जो केंद्र पर जो अगर कोंट केंट्क डिजी का बना है कि गैमिवरह का कोज चल्था ittेश्ब भी जोते का favour डिक्री आ परी जो है कि इसका मुश्यक्ण कि इसके बाद जो हैसा देखिए अगला कोश्चन देखिए देखिए एक कोश्चन है कि आर्थ रिज्या वाले दो समान ब्रीत एक दूसरे को परतिछेद करते हैं कि दो ब्रीत है और दोनों ब्रीत जो है आर्थ रिज्या के समान ब्रीत एक दूसरे को इस प्रकार परतिछेद करते हैं कि दोनों एक दूसरे के के अंदर से लिजाते हैं आइसा वरीत है तो इस वरीत का केंदरी है इस बृत का केंदरी ढूनों समान है दोनों एक दुसरे केंदर से गुजा रहा है तो इसके बात कह रहा कि सर्वनिष्ट जीवा की लंबाई क्या होगा इसका लंबाई आप बताएं यह भी लंबाई आपको बताएं यह भी परावट डूर तो देखिए आर्थिरिज्या के दो ब्रीत जो है से एक दूसरे केकी अंदर से बुजरते हैं तो सर्वनिष्ट जीवा की लंबाई जो खेंसे क्या होगा यह बिएक ऐसा जीवा है जो दोनों सर्क लिए हैं लिए कि जह दो देखिएं के इसकी लंबाई हम बता रहे हैं ज्रासा दिहां प्लेश्च को करी गला बना दे थाुक्य। तो एक टाहब बढ़ा जा तो देखिए इसे मिला यह तो इसे बृत के लिए यह तो आएगा यह तो चलिए यह जो है से संभाहुति पुजापका आगया देख लिए आड़ यौश्ति संभाहुति पुजाँ निकाल लें आगी हुँए चलिए है किउसे हुँ आगया है याने कहने का मतलब है कि यह भी पराबर आपका चैनागा डूरित संभाहुति प्राबर क्या हुआ reads यह क्या घ्या जा जांते रिखाएंैं को समभावू NEW तिर्वूज का उंचाह याद होगा रूट-3 पटेत Journal ह colour पॉने रूट थ्रेंटू आर ये भी कामान क्या आ गया रूट थ्रेंटू आ रा गया चली एक और कोश्चन जो लेते हैं देखिए क्या है एक शम बाहू तिर्भू जह देखिए एबी सी एक शम बाहू तिर्भू जह देखिए इस शब हुजा बराबर आपका है और इसके पास जो है से यहां से इस पर नमब डाला गिया है यहां का क्या है संबाहू तिल्भूज़ i a d जो है से क्या उस पर लंब डाला गिया है तो को रहा है यह दि लंब क्या है यह दी लंब आपका बिसि हैं तो खौरा है तो कौन कठंध साथे हैं बहुत बाराया हुआ पोचन है जिसके चलते जो हैसे हम बना रहे हैं इसको च्वाइस में आपको दिये हुए है बहुत प्रकार्च का च्वाइस है कि 3ABS बराबर 4AD स्क्वाइस और रहे है कि 3AB स्क्वाइस है सब अब एपी और एडी के रूप में चुछा ज़्याज है तो चली इसको चाह सब बनाते हैं तो मान लिया कि यहां अगर लिजिये गाई एक्स है तो क्लियर है कि हो एक्साई हो एक्सोगा तो यहां जो है से आपका एक्स बटे दू आ जाएगा यहां से जो लंब डालिएगा न वी एक्स बटे दू आ जाएगा कि अघ्क्त स्क्षें मिला जाके दूनों लाएगा एक्स सुझळाएगा सकुद्ध में सबली मिञा को आत जो है से एच से निकाल लिए यह आइडी निहां यावका यह है हाई है किया हडी लियाता एक से पले एक सव्कारी इली एक स्वकार सब्सक्राइब कल्सक्राइब यह यह सबढ़ हमारा एक सब्सक्राइब ङे इन्ला जुनाहिए इसे एक को आजाएगा लगत्ज्स ऐाल के बाद कि ते करये पकुर एन्दिया compliant आप da 4ADS को बराभर थ्री एक साथ न सुख जो है यह और एक से नाहंद यह भी का मतलब एक तो थ्री एक तरह से प्लयवाच यह से अपसे बन गया आया कोश्चन जो है से बार बार आया हुआ है इसलिए जो है से इसको में क्या कर दिया बना दिया अब जो है से आगे देखिए देखिए एक कुशन क्या है कि पृफ्पूज की भुजायं पांच और साथ ज creat कोई पिल्भूज है तो इसके मध्य बिंदुओं को जोड़कर बनाए गए तिर्भूजा का परिमाद्व किया पकँ इसके मध्य बिंदुओं इसके मध्य बेंदू को मिलाने से बने तिर्भुज का परिबाप यानि परिमीती क्या होगा यह आपको बताना है इसका मध्य बिंदू मान लिए आई है इसका मध्य बिंदू है इसका मध्य बिंदू है इसका मध्य बिंदू है तो चलिए इसको बने लिए तो अब बताईए कि किसी तिर्भुज के दू भुजाओं के मत बिंदू को जोड़ने वाली रेखा तीसरी भुजा के समनांतर और उसकी यादे होगी तो यह है आपको जो हैसे चोबटे दू आएगा कि नहीं यह आपका चोबटे दू आजएगा इसका इवला आधा हो जाएगा अब जो हैसे इसको ऐसे सोचिए किसी तिर्भुज के दो भुजाओं के मत बिंदू को जोड़ने वाली रेखा तीसरी भुजाई हो गया तो समनांतर और उसकी यादे होगी तो इसको ऐसा इसी सोचिए तो यह जो है सिसका अधा हो जाएगा इसको फ़टे दुख़़गे ताब का परिमिती बरापर क्या जाएगा परिमिती बताई सो बटे दू जोर पांच गटे दू जोर साथ बटे साथ पांच गाड़व साथ पांच गरailed आठी Ciana आणि क pleasure नौ सेंटिमिटर इस तरह से इसका परिमिति निकल गया है अब जो है से मान लिया कि अगर ऐसा कुश्चन रहे तब इसे बनाएगा देखिए इस तरह का है A है B है C है और D है इसमें क्या है कि A D समनांतर आपका क्या दिया हुए है जिस से और अधर है जो है सैनटिमिटर आएया आपका 12 से आइयह मतहविंद्विंद्व कि इसक इसका मतहविंद्वई है करा STRIK इसकी लंबाई जो है सब्राबट क्या होगा कैसे होंगा कैनि रेट शलिए इसबैश्र बनाते है के दिन हो राखिए यह आपका क्या है 20 है इसके बाद जो हैसे इसकी लंबाई एक से पूछ रहा चले इसको जो हैसे ऐसे हम मिलाते है देखे इस तो मादे बेंदू है आ यह जो हैसे क्या है इसकी तीनों जो हैसे समनांतर है इस समनांतर है तो एक सब बराबर क्या हो जाएगा एक सब बराबर तो इसमें अगर इसको एक सबन कह दिया जा आ इसको मालिया कि एक सबन बराबर क्या जाएगा 20 बटे दू आ एक सबन बराबर क्या जाएगा इस तीरभूज में आईए तो इसका क्या जैगा आधा जैगा 10 बटे तो इस तरह से यह आगया 10 आई 2 पचे 10 5 तो एक्स बराबर आपका क्या जैगा तो एक्स वन जूड यानि ही 15 cm आपका यह तो इस तरह से जो है से यह कोश्चन जो है से बन गया तो इस तरह से जो है से हमने जो है से बहुत सारे कोशन को बनाया आप पर देख पॉइंट पर रख जो है से आपको ध्यान रखना अगर आप ध्यान नहीं रखिएगा तो आप नहीं समझ पाईएगा यह जो है से मैं लांबा वीडियो जो है से बनाया हूँ इसलिए आपका कर्दाप है कि शुरू से अंत तक जो हैसे वीडियो को नहीं देखिएगा तो आप जो हैसे कैसे समझता है तो इसी के साथ जो है से आज एका वीडियो मैं समात करता हूँ और इसके बाद जो है से अगला वीडियो दोंगा जो लंबाई होगा और शुरू से अंत तक आपको देखना आनिवार्द है और डिपलोमा का इकदाम जो है से तुरत निकालने वाला है इसका डेट जो है से तुरत निकालने जा रहा है ये लिका निकाल दिया है तो आप जो है इसे पूरा जो है इसे long time जो है इस पूरे time तक video को देखने और download करके नहीं देखिएगा आप जो है से direct जो है say YouTube से ही देखिएगा और subscribe अधिक सी अधिक कि जिए और दोस्तों के भी share कि जिए इसी के साथ मैं अपने बगतव्य को आज वीराम देता हूं धन्यवाद झाल झाल झाल